जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं मैंने एक एनिमी मूवी देखी, हालांकि इसे कुछ रोज़ पहले ही देख चुका था, लेकिन इस बीच जब यूट्यूब स्क्रॉल कर रहा था तो मैंने उसकी कुछ क्लिप फिर से देखी। क्रिस्टियन बेल ने उसमें आवाज़ दिया है, तो मेरे लिए ये एक, एक पुरजोरी तरीका हो गया था कि मैं उसे देखूं। और जापान से आई है, आप जानते ही हैं कि एनिमी जो होता है वो जापानीज़ एनिमेशन वर्जन ही होता है। डायरेक्टर जो हैं, अगर आप उनसे परिचित हैं तो नाम सुन के भौचक्का हो जाएंगे, Hayao Miyazaki. स्टूडियो जिबली का ये प्रोडक्शन जो है ये गजब का फिल्म है। ये आपको अलग ही दुनिया में ले जाती है, आपकी जो माइंड का जो शटर है ना वो खोलती है, आपको एक नए एक अद्भुत दुनिया से परिचित कराती है। Hayao Miyazaki इससे पहले स्पिरिटेड अवे, जिसे academy award best animation movie का एकेडमी अवार्ड मिल चुका है। Hayao Miyazaki न केवल जापान के बल्कि दुनिया भर के महानतम निर्देशकों में से एक हैं। और ये फिल्म है howl's moving castle. एक लड़की है, टीनेजर है, सोफी, वो एक विजर्ड से मिलती है। उससे पहले उसे एक वेस्ट ऑफ विच जो है कर्स कर देती है, श्राप दे देती है और उसका उम्र अचानक बढ़ जाता है, वो बूढ़ी हो जाती है। अब अपने नए रूप को देखकर वो जाहिर सी बात है कोई भी परेशान हो जाएगा, तो अपने वापस रूप में आने के लिए वो बंजारों के, भूतों के देश की ओर निकल जाती है और उसे मिलता है विजर्ड यानी कि हाउल। और वो इंचेंटफुल, वो चमत्कृत, विस्मित कर देने वाला चलता फिरता कैसल जिसके चार पांव हैं, जो धुआं छोड़ता है। तो क्या मज़ेदार स्टोरी है और अद्भुत है, सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, बड़ों को भी देखनी चाहिए। Hayao Miyazaki ने जिस तरीके से इसमें कलर को ब्लेंड किया है ना, कलर तो अद्भुत है भाई साहब, अद्भुत कलर एडजस्टमेंट है इसमें। और एक मज़ेदार चीज़ मैं आपको बताऊं, आमतौर पे जब लाइव एक्शन शूटिंग होती है तो जब एक्ट होता है तो उसके सराउंडिंग एक्ट स्वतः ही हो जाते हैं, लेकिन animation Movies में, खास एनिमी मूवी में डायरेक्टर की यह सिद्धता होती है कि वो सराउंडिंग एक्ट को किस तरीके से कंट्रोल कर रहा है, उसे किस तरीके से जस्टिफाई कर रहा है। इसमें Hayao Miyazaki ए लेवल के हैं, ग्रेट हैं। उनकी चाहे स्पिरिटेड अवे हो, चाहे प्रिंस मोनोनोको हो, मैं उसका भी रिव्यू करूंगा, पोनियो हो, और उनके लगे हाथ मैंने कई मूवीज़ देख ली हैं, तो सब एक से बढ़कर है। कलर एडजस्टमेंट हो, प्रेजेंटेशन हो, स्टोरी टेलिंग हो। इस फिल्म को एकेडमी अवार्ड नहीं मिला, जानते हैं क्यों? मुझे लगता है कारण उसका ये है क्योंकि इसमें एंटी वार कॉन्सेप्ट है। हाउल को विवश किया जाता है कि वो राजा के लिए लड़े, सोलीमन उसे विवश करती है, लेकिन वो नहीं लड़ता है। वो अपने माँ के रूप में सोफी को भेजता है और सोफी क्या सलाह देती है ये तो आप पूरा मूवी ही देखिए। मैं आपसे हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस मूवी को ज़रूर देखें। तो शायद इस एंटी वार कॉन्सेप्ट, इसकी जो आइडियोलॉजी है, इसके कारण इसे एकेडमी अवार्ड ना मिला हो। खैर ना मिला हो ना मिला हो, लेकिन दर्शकों के लिए, मेरे और आप जैसे लोगों के लिए ये कमाल की मूवी है। एक अलग दुनिया में ले जाती हुई, चाहे कलर में हो, चाहे प्रेजेंटेशन हो, स्टोरी टेलिंग हो, इसका जो कॉन्सेप्ट हो, आइडियोलॉजी हो, डायरेक्शन हो, एक्शन हो। और अगर आप इंग्लिश में देख रहे हैं तो आप क्रिश्चियन बेल हाउल की आवाज़ को ज़रूर महसूस करेंगे। वो जिस तरीके से बोलते हैं ना, वो धक धक अंदर की ओर लगता है भाई साहब। इसी कारण तो मैंने इसे दोबारा देखा था। मैं सच बताऊं तो मैंने पहले इसे हिंदी में देखा था, लेकिन जब मुझे पता चला कि नहीं क्रिश्चियन बेल ने इसे आवाज़ दी है, तो मैंने इसे इंग्लिश वर्जन में भी देखा। और कमाल की अद्भुत फिल्म है, एक अलग दुनिया में ले जाने वाली फिल्म। तो Hayao Miyazaki की और सारी मूवीज़ जिन्हें जिन्हें मैंने देखा है अभी हाल फिलहाल में, उनका भी रिव्यू मैं जल्द लाऊंगा। आप बताइए Hayao Miyazaki की कौन सी मूवी का रिव्यू मैं जल्दी करूं, comment बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर ये ऑनेस्ट रिव्यू आपको पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, comment करिए, और अभी तक गुरु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।